हमारा नेक्स्ट सामाजिक आंदोलन है Naxalbadi आंदोलन, जो कि बाद में कृषि, शुरू में कृषक आंदोलन था, लेकिन बाद में ये एक नक्सली टाइप मतलब एक अवैध गतिविधियों, हिंसक गतिविधियों का आंदोलन बन गया, जो वर्तमान में ये नक्सलियों के रूप में प्रचलित है, जिसने देश की अखंडता, संप्रभुता को नुकसान पहुंचाया है। और अगर हम Naxalbadi आंदोलन के बारे में जिक्र करें तो इसकी शुरुआत पश्चिम बंगाल में हुई थी, Naxalbadi गांव में, जिसके कारण इसको Naxalbadi आंदोलन कहा है। अगर हम इसको थ्योरेटिकल पढ़ें और समझें, कृषकों की भूमि संबंधों में निहित शोषणकारी व्यवस्था से मुक्ति दिलाने हेतु एक कृषक आंदोलन जो पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग के जिले के Naxalbadi गांव में से आरंभ हुआ और धीरे धीरे यह अन्य क्षेत्रों में फैल फैल गया। इसमें नेतृत्व कान्हू सान्याल और पंचानन सरकार के नेतृत्व में Naxalbadi आंदोलन प्रसिद्ध हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ सड़सठ के मध्य पश्चिम बंगाल की कृषि व्यवस्था में खेती की जोतदारी अधियारी प्रणाली प्रचलित थी, जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में जिक्र कर लिया है। यहाँ अधिकांश भूमि का स्वामित्व बड़े जमींदारों के पास था, जो भूमिहीन लोगों को जमीन खेती करने के लिए देते थे। अधियारी या जोतदारी खेतों पर मेहनत कर अनाज उपजाते थे और उपज का आधा हिस्सा जमीन के मालिक को दे देते थे। अधियारी को अपने आधे भाग में से भी कुछ हिस्सा पशुधन, बीज प्रयोग, खलिहान प्रयोग एवज में जोतदार को देना पड़ता था। कहने का मतलब क्या है, जो जोतदार थे वो कुल उपज का तीन चौथाई हिस्सा ले जाते थे। किसकी एवज में? खलिहान देने की एवज में, बीज देने की एवज में, अपने बैल देने की एवज में, जो उपकरण होते थे उनके देने की एवज में। मतलब पचहत्तर से अस्सी परसेंट हिस्सा जोतदार ले जाते थे। लेकिन जो जमींदार जोत जोत वो क्या नाम है, अधियार थे, अधीन थे जोतदारों के, उनके पास तो सिर्फ 25 से 20 परसेंट ही हिस्सा रह पाता था, जो उनके शोषण का सबसे बड़ा कारण था। कारण क्या था? मेहनत कोई कर रहा और फल कोई पा रहा, विदाउट एनी एफर्ट्स। कृषक संबंधों में शोषणकारी तत्व चरम पर था। एक तरफ अधियारी को अधिक अपनी उपज का इतना कम हिस्सा मिलता था कि उनका जीवन निर्वाह मुश्किल था। उनको ऊंचे ब्याज पर ऋण लेना पड़ता था, उनकी जिसके एवज में उनको बेगार भी करनी पड़ती थी। कृषक समाज के निचले तबके के सामाजिक आर्थिक स्थिति निरंतर बिगड़ती गई। समुचित वैधानिक संरक्षण के अभाव में अधियारों की अनियंत्रित बेदखली, कृषि श्रमिकों को कम मजदूरी, ऋण के बोझ में बढ़ती बोझ में बढ़ोतरी होती गई। आज़ादी के बाद जमींदारी व्यवस्था के उन्मूलन के बाद भी बड़े जोतदार बने रहे। मतलब आज़ादी के बाद भी भूमि सुधार के लिए प्रयास किए गए, लेकिन जोतदारों की स्थिति ऐसी ही अच्छी बनी रही। भूमि स्वामियों ने अपने भूमि का अनुचित हस्तांतरण अपने परिवार के अन्य सदस्यों, संबंधियों के भू स्वामियों ने अपनी भूमि का अनुचित हस्तांतरण अपने परिवार के अन्य सदस्यों, संबंधियों के नाम पर करके अपना कब्जा बनाए रखा। इस प्रकार व्यवहार में जोतदारी, अधियारी प्रथा और उसमें निहित शोषण विद्यमान रहा। इसी अवधि में औद्योगिक विकास की धीमी गति, ग्रामीणों के रोज़गार के वैकल्पिक स्रोतों का अभाव और पूर्वी पाकिस्तान से आवर्जन के कारण भूमि पर दबाव बढ़ता गया। अगर हम समझाएँ आपको कि जोतदारी और अधियारी व्यवस्था का जो सुधार का प्रयास किया गया था सरकार द्वारा, उसमें क्या कमियाँ थी। जिस प्रकार चकबंदी की व्यवस्था थी, इसके अनुसार एक परिवार में एक व्यक्ति के नाम इतनी ज़मीन होगी तो बाकी ज़मीन दूसरे लोगों को हस्तांतरित की जाएगी। लेकिन लोगों ने जो जो पूंजीपति थे, जोतदारी व्यवस्था से संबंधित लोग थे, उन्होंने क्या किया, अपनी अधिशेष भूमि का हस्तांतरण अपने रिश्तेदारों, अपने बच्चों के नाम करके उस पूरी ज़मीन को अपने पास ही रखा। और निष्कर्ष क्या निकलता है कि अधियारी व्यवस्था वैसी की वैसी शोषणकारी ही बनी रही, आज़ादी से पहले भी और आज़ादी के बाद भी। उपरोक्त सामाजिक परिस्थितियों के कारण अधियारों और निचले तबकों के लोगों में जोतदारों के प्रति घृणा और क्षोभ की भावना उत्पन्न हो गई, क्योंकि शोषणकारी व्यवस्था में शोषित लोगों का शोषकों के प्रति घृणा और क्षोभ की भावना उत्पन्न होना लाजमी है, होना भी चाहिए और अपने अधिकारों के प्रति जागरूक होना भी चाहिए। इस परिस्थितियों में आंदोलन के एक उर्वर ज़मीन तैयार की थी। इस ज़मीन को तिभागा आंदोलन के अवशेष और किसान सभा के प्रयासों द्वारा और उर्वर बनाया गया। तिभागा आंदोलन हमने पढ़ लिया है क्या था और जो किसान सभा उसके प्रयास हैं क्या थे। इसने क्या किया, उस ज़मीन को और ज़्यादा उर्वर उर्वरक प्रदान करने का काम किया। Naxalbadi आंदोलन का उद्देश्य विचारधारा और रणनीति। जिस प्रकार हमने पीछे किसान आंदोलन का उद्देश्य पढ़ा था, अब हम पढ़ेंगे Naxalbadi आंदोलन का क्या उद्देश्य था। Naxalbadi आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य एक शोषण विहीन समतामूलक कृषि संबंधी व्यवस्था की स्थापना करना था, जहां पर सभी के पास भूमि स्वामित्व हो और जिससे सभी के जीवन निर्वाह की आवश्यकताएं पूरी हो सके। Naxalbadi आंदोलन मुख्यतः मार्क्सवादी लेनिन, जो कि जिसमें मार्क्सवादी में साम्यवादी विचारधारा का प्रभुत्व था, लेनिन में समाजवादी विचारधारा का प्रभुत्व था और माओवादी विचारधारा से प्रभाव प्रभावित थी। इसके अंतर्गत गुरिल्ला युद्ध के द्वारा सत्ता पर काबिज करना, व्यवस्था में आमूल चूल परिवर्तन या क्रांतिकारी परिवर्तन लाने का प्रयास सम्मिलित है। प्रारंभ में यह आंदोलन कान्हू सान्याल द्वारा प्रस्तावित रणनीति के तहत कार्य कर रहा था, जिसमें काट कर लाए गए अनाज को इकट्ठा कर उस पर लाल झंडा गाड़ दिया जाना और फसलों की रक्षा के लिए अस्त्र शस्त्र धारण करना, पुलिस से अपने अनाजों की सुरक्षा करना शामिल था। आगे चलकर चारू आगे चलकर चारू मजूमदार ने उपरोक्त में उच्च प्रशिक्षण प्राप्त कर कैडरों द्वारा कैडर स्थापित कर दिए और गुरिल्ला युद्ध पद्धति में कृषि प्रणाली में संरचनात्मक परिवर्तन की नई रणनीति को शामिल किया गया। Naxalbadi आंदोलन द्वारा किए गए प्रयास क्या क्या थे? प्रयास तो हमने वैसे लगभग जिक्र ही कर लिया क्या क्या प्रयास थे। अगर हम इसको थ्योरेटिकल पढ़ें, अधियारी प्रथा के विरोध Naxalbadi क्षेत्र में किसान सभा साम्यवादी द्वारा समर्थित द्वारा व्यापक प्रयास किया गया, परंतु अपेक्षित लाभ न मिल पाने के कारण यह स्पष्ट हो गया कि कानून को चार दीवार में रहकर समतामूलक कृषक समाज की स्थापना संभव नहीं है। इसके बाद इस आंदोलन द्वारा क्रांतिकारी रूप धारण कर और गैर संस्थागत तरीके अपनाकर प्रयास प्रारंभ किया गया। Naxalbadi किसान सभा की बैठक में कान्हू सान्याल ने जोतदारियों के भूमि से संबंधित सभी उपज को हथियाने की घोषणा की, मतलब हड़पने की बात की जो जोतदार लोग थे। तब हुआ जब नृपेंद्र घोष, वीरेंद्र घोष और जतीन घोष जैसे नेताओं ने कई अधिकारों के साथ Naxalbadi गाँव में के भगवान दयाल सिंह के खलिहान पर अपनी मांग को रखा और अधिकारों को अपने हिस्से के उपज को अपने घर ले जाने को कहा। जमींदारी व्यवस्था का व्यवहार्यता उन्मूलन, खेतों पर जोतने वाले का अधिकार, उधार धन पर 25 परसेंट ब्याज का निश्चित किया जाना और आदि इनकी मांगे वही थी जो तिभागा आंदोलन में थी। आंदोलन के क्रांतिकारी स्वरूप को ग्रहण करने के पश्चात पुलिस ने दमनात्मक कार्रवाई की। कान्हू सान्याल सहित सभी महत्वपूर्ण नेताओं को कैद कर लिया गया और जिससे नेतृत्व शून्यता की स्थिति पैदा हो गई। चारू मजूमदार जैसे नगरीय पृष्ठभूमि के नेताओं द्वारा दूर को नेताओं द्वारा दूर किया गया और चारू मजूमदार ने यह महसूस किया कि शोषण के तत्व इस अर्ध सामंती व्यवस्था में निहित है, अतः व्यवस्था परिवर्तन आवश्यक है, जिसके लिए जरूरी है कि जोतदारों के शोषण के अधिकार को छीन लिया जाए और यह कार्य भूमिहीन मजदूरों और गरीब किसानों के द्वारा किया जाए। इस कार्य में उन्होंने सबसे भरोसेमंद उच्च स्तरीय प्रशिक्षित कैडर को लगाया। चारू मजूमदार ने क्या किया, प्रशिक्षा प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद कैडर तैयार किया, ग्रुप तैयार किया इस आंदोलन को आगे बढ़ाने के लिए। इसने अहिंसक हथियार उठाना, बंदूक मतलब हत्या करने जैसे साधनों का सहारा लिया। अगर अगर हम इसका निचोड़ निकालें अगर हम इसका निचोड़ निकालें तो वही जो हमने कृषक आंदोलन में पढ़ा था वही हो सकता है। Naxalbadi आंदोलन ने पश्चिमी बंगाल के किसानों को शोषण के विरुद्ध संगठित होकर अपने हितों के रक्षा के लिए प्रेरित किया, लेकिन उपलब्धि गिनाई और कुछ इसका असफलता है। उपलब्धि क्या है? एक किसानों को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, वर्ग चेतना पैदा की और संगठित हुए और सरकार और अन्य लोकतांत्रिक संगठनों द्वारा भूमिहीन श्रमिकों की स्थिति सुधारने के लिए प्रयास करने के लिए प्रेरित किया। कृषकों की सामाजिक आर्थिक दशाओं में सुधार संभव हुआ। यह संसदीय वामपंथी राजनीति का सफलता को उजागर करने में सहायक हुआ कि सरकार कुछ नहीं कर सकती जब तक हम अपनी मांगों के लिए खड़े नहीं होते। इसने साम्यवादियों के बीच पुनर्विचार की प्रक्रिया को आरंभ किया। सत्ता पर काबिज करने के अंतिम राजनीतिक उद्देश्य के साथ कुछ हिस्सों में कम्युनिस्ट क्रांतिकारियों के नेतृत्व में संगठित सरकार वामपंथ संगठित संघर्ष हुए और सत्ता और जिससे सत्तासीन वामपंथियों को चुनौती मिली। Naxalbadi आंदोलन का आरंभ कृषकों के शोषण के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप हुआ, जिसने एक समतावादी शोषण मुक्त कृषक सामाजिक व्यवस्था की स्थापना का प्रयास किया। आंदोलन का प्रारंभ यद्यपि एक अच्छे लक्ष्य को लेकर प्रारंभ हुआ, परंतु उसको प्राप्त करने के साधन के रूप में हिंसक विचारधारा अपनाए जाने के कारण यह राज्य विरोधी हो गया। संप्रभु राज्य की व्यवस्था को बदलने के लिए क्रांति का मार्ग अपनाने के कारण इस आंदोलन को राज्य द्वारा वैधता प्रदान नहीं की गई। इसके साथ ही इस आंदोलन की अन्य कमियाँ निम्नलिखित हैं। क्या क्या कमियाँ हैं? अगर हम इसमें कुछ कमियाँ निकालें, कुछ कमियाँ हैं जो इसका मूल्यांकन करते हैं। Naxalbadi आंदोलन स्थानीय नागरिक, ग्रामीण, स्वीकृत ग्रामीण और नगर स्तरीय, त्रिस्तरीय नेतृत्व में विभाजित था। इन तीनों प्रकार के नेतृत्व में समन्वय का अभाव था, जिसके कारण यह एक ये तो सदाबहार पॉइंट है कि नेतृत्व में जो जो विभाजन है किसी भी चीज़ का, चाहे विभाग हो चाहे समुदाय हो, उनके बीच में समन्वय का अभाव रहता था। इस आंदोलन में बहुत से किसानों को दल के रूप में दल के रूप में वर्गीकृत, दल के रूप में प्रशिक्षित कर अचानक हमला करने का कार्य सौंपा गया, जिससे वे परिचित ही नहीं थे, जिससे वे परिचित ही नहीं थे। फलतः उनकी कार्यप्रणाली में असंगत विद्यमान थी, असंगतता। उपज पर कब्जा, जबरदस्ती फसल काटना, हत्या करना जो हिंसक हथियार थे उनका प्रयोग हुआ। आंदोलन का बागडोर नगरीय परिवेश के हाथों में चले जाने पर आने की आगे की रणनीति क्या हो, इससे किसान अनभिज्ञ रहे, आंदोलन से कटते गए। मतलब आंदोलन का नेतृत्व नगरीय परिवेश के लोगों के, अभिजात वर्ग के परिवेश के लोगों के हाथों में चले जाना एक बहुत बड़ा ही असफलता का कारण रहा। चारू मजुमदार अपनाई गई द्वारा अपनाई गई गुरिल्ला पद्धति और वर्गीय शत्रुता की भावना आंदोलन के लिए आत्मघाती रही।
मजूमदार ने उस व्यवस्था की चर्चा नहीं की जो वर्तमान व्यवस्था की जगह लेती। मतलब भविष्य, आंदोलन का भविष्य क्या होगा, क्या रणनीति होगी, उसके बारे में चर्चा नहीं की। उन्होंने अपना ध्यान तुच्छ आर्थिक मांगों, बलपूर्वक सत्ता पर आधिपत्य स्थापित करने के प्रयासों में लगाया। स्पष्टतः Naxalbadi आंदोलन उपरोक्त कमियों के कारण अपेक्षित सफलता प्राप्त करने में सफल नहीं रहा, परंतु इसने शोषणकारी कृषक सामाजिक संबंधों की और सरकार को ध्यान आकर्षित किया। साथ ही कृषक मजदूरों को जागरूक कर समतामूलक सामाजिक संबंधों के निर्माण की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान दिया। धनागरे और समता मंदिर के, के अनुसार यद्यपि इसका नकारात्मक प्रभाव एमसीसी, पीडब्ल्यूजी आदि संगठनों के क्रियाकलाप और मध्य बिहार में हो रहे जातीय संघर्ष के रूप में दृष्टिगत होता है, तथापि सरकार द्वारा इस दिशा में किए गए सकारात्मक प्रयासों को इस आंदोलनों के लाभकारी परिणाम के रूप में देखा जा सकता है। दोस्तों, निष्कर्ष यही है, इन आंदोलनों ने कृषक वर्ग को संगठित जरूर किया, अपने अधिकारों के प्रति जागरूक किया और अपने शोषण के प्रति लड़ने के लिए प्रेरित किया, लेकिन कुछ सफलताएँ मिलने के साथ साथ इनमें कुछ असफलताएँ होना लाजमी है, क्योंकि हिंसक प्रवृत्ति के कारण इस आंदोलन ने अपनी सफलता को पूरी तरह से प्राप्त करने में चूके। लेकिन वर्तमान में Naxalbadi आंदोलन ने अलग ही रूप धारण कर लिया है, जो कि राजनीतिक इच्छा शक्ति से प्रेरित है। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और ताकि मैं भी आपकी मेंस की तैयारी, प्रीलिम्स की तैयारी में भागीदारी बनूं और जो गलतियां मैंने प्रीलिम्स मेंस में की है वो आप ना करें। इसलिए दोस्तों लगे रहो और सबसे इस एग्ज़ाम में सबसे अच्छी चीज़ है डटे रहना, मेहनत करते रहना। धन्यवाद दोस्तों।